Hello friends, welcome back to Gyaani_Baba. आपने कई बार देखा और सुना होगा कि स्पेसिफिक डेज़ पे नाखून नहीं काटने चाहिए, दही और चीनी खाकर अच्छे काम करने चाहिए, दुकान के बाहर नींबू मिर्ची लगाने से नज़र नहीं लगती है, बिल्ली के रास्ता काटने पर बाहर नहीं जाना चाहिए, कोई नदी दिखने पर उसमें सिक्का ज़रूर डालना चाहिए। अगर आपको बाहर जाने से पहले छींक आ जाती है तो आपको बैठना चाहिए, पानी पीना चाहिए और फिर ही बाहर जाना चाहिए। तो चलिए देखते हैं इन सब के बारे में इन डिटेल। आपने आपके बड़ों को ये कहते हुए ज़रूर सुना होगा कि बाहर जाने से पहले दही और चीनी ज़रूर खा के जाना। इसके पीछे एक साइंटिफिक रीज़न है और वो ये है कि दही हमारे स्टमक को एक कूलिंग इफ़ेक्ट देता है और जो चीनी है वो इंस्टेंट ग्लूकोज़ बनाती है जो हमें स्ट्रेस लेवल कम करने में मदद करता है। अब आते हैं नींबू और मिर्ची पर। ऐसा मानना है कि नींबू और मिर्ची बुरी नज़र से बचा के रखते हैं। कई लोग घर और अपनी दुकानों के बाहर नींबू और मिर्ची लगा कर रखते हैं, पर सच तो ये है कि नींबू और मिर्ची की स्मेल से फ्लाइज, मस्किटोज़, कीड़े मकोड़े, मक्खियाँ सारे दूर रहते हैं और हम लोग बीमार नहीं पड़ते हैं। अब आते हैं नंबर तीन, छींकने पर बाहर क्यों नहीं जाना चाहिए। एक्चुअल फैक्ट ये है कि हम लोग जब छींकते हैं तो हमारी हार्ट बीट कुछ समय के लिए डिस्टर्ब हो जाती है और उसको नॉर्मलाइज़ करने के लिए कहा जाता है कि हम बैठ जाएं और पानी पीकर ही बाहर जाएं। अब आते हैं नंबर फोर, बिल्ली के रास्ता काटने पर बाहर क्यों नहीं जाना चाहिए। तो पुराने ज़माने में ये होता था कि लाइट्स नहीं रहती थी और अंधेरा होने के बाद में पता नहीं चलता था कि वो एक्चुअल में बिल्ली है या शेर का बच्चा है, दोनों देखने में एक जैसे ही दिखते हैं। तो आसपास में अगर शेर का बच्चा हुआ तो ख़तरा हो सकता है, इसीलिए कहा जाता था कि अगर बिल्ली रास्ता काट रही है तो बाहर मत जाओ। अब आते हैं हमारे फैक्ट नंबर फाइव पर। अगर हमें कोई नदी दिखे तो उसमें सिक्का क्यों फेंकना चाहिए? दरअसल पुराने ज़माने में जो सिक्के थे वो कॉपर के बने रहते थे और कॉपर एक बहुत ही रिच मिनरल मेटल है। तो ये मेटल अगर पानी में घुलकर खेतों में चला जाए तो इससे खेती बहुत अच्छी होती थी और साथ ही साथ अगर ये सिक्के किसी को ज़रूरत है उन्हें मिल जाया करते थे। आपने सुना होगा स्पेसिफिक डेज़ पे बाल या नाखून नहीं कट करने चाहिए। पहले के ज़माने में नाखून और बाल सिर्फ प्रोफेशनल्स काटा करते थे, तो उनको आराम देने के लिए हफ्ते का एक दिन तय हुआ और उस दिन उनको आराम देने के लिए ये काम नहीं किए जाते थे। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो please like, share and subscribe.